दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको बताया था कि फ़ोन पे जो है axis bank के साथ पार्टनरशिप की है और आपके लिए एक नया upi id को लॉन्च की है, जो कि मैंने उस वीडियो में डिटेल पूर्वक जानकारी दिया था। हालांकि हमारे अकाउंट पर अभी तक जो है यह नया वाला upi id देखने को नहीं मिला है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया था कि हमारे अकाउंट पर जो है नया वाला upi id देखने को मिला है। कुछ लोगों का यह भी कहना था कि हमारे अकाउंट पर तो नया वाला upi id एक्टिवेट करने का ऑप्शंस आया, लेकिन पता नहीं वो कहां से गायब हो गया, मुझे नहीं मिल रहा है और मैंने एक्टिवेट भी नहीं किया। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए, इसमें कुछ नया जानकारी इसके बारे में हम देने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले phonepe की तरफ से क्या कुछ लिखा गया है इस पर हम ध्यान देते हैं। यहाँ पर phonepe की तरफ से जो है बताया गया है कि नया वाला upi id आपको मिलेगा जो कि axis bank का मिलेगा। ये पेमेंट को फास्ट करने के लिए, फास्ट बनाने के लिए यहाँ पर पार्टनरशिप किया गया है axis bank के साथ, जो कि आप यहाँ पर लिखा हुआ भी देख सकते हैं। बस आपको एक नया वाला upi id को सिर्फ और सिर्फ एक्टिवेट करना रहेगा। इससे पहले आप लोगों को मिला होगा phonepe का upi id जो कि एट द रेट YBL वाला होगा, लेकिन अब आपको एक्टिवेट करने के बाद axis bank वाला मिलेगा at the rate AXL वाला, ठीक है ना। तो इस चीज का आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद यह भी बताया गया है कि यह कोई ज़रूरी नहीं है कि axis bank का अकाउंट आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास axis bank का अकाउंट है तो भी एक्टिवेट कर सकते हैं, अगर आपके पास axis bank का अकाउंट नहीं है तो भी आप इसे एक्टिवेट कर सकते हैं, क्योंकि phonepe का हर एक यूज़र जो है इसे एक्टिवेट कर सकता है अगर उनको ऑप्शंस मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यह भी बताया गया है कि पेमेंट में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। आप पहले जैसे रिचार्ज करते थे, बिल पेमेंट करते थे, मनी ट्रांसफर करते थे, सेम उसी प्रकार से आप लोग कर पाओगे। लेकिन दोस्तों यहां पर एक्टिवेट करने के बाद हम आपको बता दें कि इसमें आप एक नया upi id नहीं बना सकते हैं। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि phonepe पर एक नया नियम आया है जहां पर आप जो है अलग-अलग बैंक अकाउंट का अलग-अलग upi id बना सकते हो, जो कि मात्र एक बार ही बना सकते हो, उसके बाद उसे चेंज नहीं कर सकते हो। तो अगर आप लोग ये सोचते होंगे ना कि axis bank वाला अगर हम upi id को एक्टिवेट कर लेते हैं तो वहां पर एक मैनुअल upi id बनाने का ऑप्शंस मिलेगा AXL वाला, तो आप ये गलत सोच रहे हैं। देखिए, पहले वाला जो आपका YBL वाला जो upi id रहेगा ना, वह भी upi id रहेगा और उसके नीचे AXL एक्टिवेट करोगे तो AXL वाला भी रहेगा। पहले वाला पावर्ड बाय यस बैंक जो कि आप देख सकते हैं और अभी वाला पावर्ड बाय axis bank जो कि आप देख सकते हैं YBL और AXL।
बस इतना ही फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। बाकी अगर आप लोगों का यूपीआई आईडी जो है पहले वाला आपके नाम से है, वही नाम से नीचे वाला रहेगा, आपको नया बनाने का ऑप्शंस नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको एक्टिवेट करने का ऑप्शंस मिलेगा। यहाँ पर पहले वाला यूपीआई आईडी भी एक्टिवेट रहेगा और अभी वाला जो नया वाला axis bank वाला रहेगा वह भी एक्टिवेट रहेगा। कोई भी बदलाव दोनों में नहीं किया गया है। अगर बदलाव देखने को मिलेगा तो एट द रेट के बाद मिलेगा, जो कि वाई बी एल आपको एक को मिलेगा और एक को मिलेगा ए एक्स एल। अब यहाँ पर बात आती है कि जिनको ऑप्शंस मिला था वो ऑप्शंस कहीं खो गया है, वो क्या कर सकते हैं। तो आप घबराइए नहीं, कुछ दिन तक वेट कीजिए, आपको फिर से ऑप्शंस मिलेगा, फिर से आपको ऊपर में पॉपअप वगैरह नजर आएंगे, वहां पर क्लिक करके जो है आप काफ़ी आसानी से एक्टिवेट कर पाएंगे। धीरे धीरे करके जैसे जैसे ये ओल्ड होते जाएगा, जैसे जैसे ये पुराना हो जाएगा, वैसे वैसे यहाँ पर जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और एक समय ऐसा आएगा ना कि हमेशा एक ऑप्शन वहाँ पर डाल दिया जाएगा कि आप जो है एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पर सबसे पहले इसे देखा जा रहा है कि आखिर इससे पेमेंट फास्ट होता है या फिर नहीं होता है। अगर आप लोग पहले से एक्टिवेट कर चुके हो तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा कि पहले से पेमेंट फास्ट हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। आपका दोनों जो है यूपीआई आईडी एक्टिवेट रहेगा, जो कि वाई बी एल वाला रहेगा वो भी डिलीट नहीं होगा, आपके अकाउंट पर रहेगा। ए एक्स एल वाला रहेगा वो भी आपके अकाउंट पर रहेगा, वो भी डिलीट नहीं होगा। इस चीज़ का आप ध्यान दीजिएगा। बस यही छोटा सा अपडेट आया था तो मैंने सोचा कि आप लोगों को थोड़ा सा सूचित करा देता हूं, ताकि यह बात आपको पता हो तो आप चाहो तो एक्टिवेट कर सकते हो, नहीं तो आप इसे एक्टिवेट नहीं कर सकते हो। क्योंकि काफ़ी सारे लोग सोचते होंगे कि चलो एक्टिवेट करते हैं, वहां पर एक नया यूपीआई आईडी बनाने का ऑप्शन मिलेगा तो हम लोग जो है मैनुअली यूपीआई आईडी बना लेंगे और at the rate A X L वाला रहेगा। लेकिन यहाँ पर जो है मैनुअल आप जो है यूपीआई आईडी नहीं बना सकते हो, जो पहले वाला आपका यूपीआई आईडी रहता है वही यूपीआई आईडी जो है यहाँ पर आपको नजर आएंगे। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो में जो भी हमने अपडेट दिया वो भी पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो और अपडेट पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इसी प्रकार के छोटे बड़े अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।